हेलो दोस्तों, एसएससी ने अपनी आंसर की जारी कर दी है और बहुत से लोगों को समस्या हो रही है ये देखने में कि आंसर की देखा कैसे जाए। तो यहाँ पर मैं आपको बता रहा हूँ कि आंसर की देखना कैसे है। तो अगर आपके पास लिंक नहीं है कैसे देखा जाए तो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक दे दूंगा, आप वहां से उसे देख सकते हैं। उस पर आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने यही वाला पेज खुल के सामने आएगा। ठीक है, ये आप देख पा रहे हैं। और यहाँ पे आपको क्या डालना है तो देखो, आपको जो सबसे पहले ऊपर वाला में दिख रहा है यहाँ पे, इसमें आपको अपना रोल नंबर डालना है। ठीक है, और नीचे जो Password दिख रहा है यहाँ पर आपको अपना डेट ऑफ बर्थ डालना है। जैसे कि अगर आपका डेट ऑफ बर्थ है एक जनवरी दो हज़ार, तो आप कैसे डालेंगे, यहाँ पे लिखेंगे zero one zero one two thousand. ठीक है, और आपका निश्चय ही खुलेगा, इस तरह करेंगे तो ही आप खुलेगा, बिना किसी स्पेस के zero one zero one two thousand. जो आपका डेट ऑफ बर्थ है वो, ये नहीं कि zero one zero one two thousand. अगर आपका डेट ऑफ बर्थ है अठारह छः दो हज़ार तो आप डालेंगे one eight zero six two thousand. वहीं अगर आपका डेट ऑफ बर्थ है छः एक दो हज़ार तो आप डालेंगे zero six zero one two thousand. ठीक है, ये चीज़ आप समझ गए हैं। अभी मैं आपको तीन, तीन आपको मैं खोल के दिखाऊंगा और बताऊंगा कि ये बिल्कुल ही सही है, क्योंकि अभी एक वीडियो मैंने डाला था तो आप लोगों का कमेंट आया कि ये फेक वीडियो है, तो मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। सबसे पहले मैं यहाँ पे जल्दी से यहाँ पे डाल ले रहा हूँ। ये मेरा एक स्टूडेंट है, जब आपको पता ही होगा कि अगर आप मेरे चैनल से जुड़े हुए हैं तो मैं कंटिन्यू SSC GD की क्लासेस ले रहा था, तो उसी समय यहाँ पे है डेट ऑफ बर्थ को मैं हाइड कर दूंगा ताकि आप कॉपी ना कर सको, क्योंकि किसी के प्राइवेसी में झांकना सही बात नहीं होती है। ठीक है, अब मैं इसमें लॉगिन कर देता हूँ। तो अब देखो ये लॉगिन हो रहा है और ये देखिए अब खुल के सामने आ गया है। और ये आ गया सबसे पहले क्या कि आपको कुछ इंस्ट्रक्शन यहाँ पे खोल देते हैं, मैं इसको क्लोज कर देता हूँ। और अब देखो यहाँ पर नीचे में क्या है कि to download your question paper, तो यहाँ पे आप क्लिक करके डाउनलोड कर लेंगे। ठीक है, ये, ये पोर्शन पे आपको क्लिक करना है, यहाँ से आप डाउनलोड कर लेंगे। अगर आपको ऐसा लगता है कि आपके साथ कोई ज्यादती हो गई है, आपके कुछ क्वेश्चन गलत हो गए हैं और वो सही होना चाहिए था, तो यहाँ पर आप ऑब्जेक्शन भी कर सकते हैं। यहाँ पे ऑब्जेक्शन के लिए देखे रहे, ये रिजेक्शन के लिए भी यहाँ पे आपको मिलेगा मौका। यहाँ से आप रिजेक्शन यानी कि ऑब्जेक्ट भी कर, कर सकते हैं, ऑब्जेक्शन रेज कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे मैं सीधे तो आपको क्वेश्चन पेपर पे ही लेके चलता हूँ, कैसे चेक करना। तो ये देखो यहाँ पर ये मेरा खुल के आ गया है, ये मैं इसे हाइड ही कर दूंगा। अब देखो यहाँ पर क्या है, ये आप देख सकते हैं, क्योंकि इससे आपको कुछ समझ में नहीं आएगा क्योंकि इसमें डेट ऑफ बर्थ नहीं दे रखा है। ओके, आप देख लो ओरिजिनल है ये। और यहाँ पे देखो आपको चेक कैसे करना है। अब ये समझो, देखो यहाँ पे जो आपको ब्लू रेड कलर से टिक करा हुआ है, वो है ओरिजिनल आंसर। और यहाँ पर जो चोजन ऑप्शन है, ये वाले में आप चोजन ऑप्शन देख पा रहे हो, ये है आपके द्वारा सेलेक्ट किया गया आंसर। तो अगर ये दोनों ही मैच करते, जैसे कि यहाँ पर दो नंबर सही है और यहाँ पर भी दो नंबर है तो ये सही है, ठीक है। और यहाँ पर देखो, यहाँ पर भी एक एक मैच कर रहा है तो ये सही है, यहाँ पर भी एक एक मैच कर रहा है तो ये सही है। अब यहाँ पे देखो, ये एक और ये दो, यानी कि क्वेश्चन नंबर फोर जो है वो रॉन्ग है, और यहाँ पर है एक, यहाँ पर एक, ये सही है। तो यहाँ पर देख पा रहे हैं ये स्टूडेंट ने काफ़ी अच्छा मेहनत किया था और आपको जान के खुशी होगी कि इस बच्चे का सत्तर नंबर आया है। मैंने इसे चेक किया है, सेवेंटी मार्क्स इसने प्राप्त किया है। और अगर नॉर्मलाइजेशन होता है जैसा कि बताया गया था, तो नॉर्मलाइजेशन की प्रक्रिया होने के बाद ये पचहत्तर से सतहत्तर मार्क्स गेन कर जाएगा। ओके, चलिए मैं अब आपको एक और दिखा देता हूँ, ठीक है। मैं अब आपको एक और दिखाता हूँ, मैं बैक कर ले रहा हूँ इसे, ठीक है। अब मैं फिर से यहाँ पे एक User ID डालता हूँ, ये भी मेरे एक मित्र का ही है, मित्र कहें स्टूडेंट कहें, जो भी आप कह सकते हैं। One seven nine seven three four, password को मैं फिर से हाइड कर दूंगा, ठीक है। और अब मैं गो करता हूं तो ये देखिए यहाँ पर ये सेव करने के लिए बोल रहा है, तो मैं इसे सेव नहीं करूंगा। और यहाँ पे देखिए फिर से वही पेज खुल के आया है, ठीक है। इसे मैं क्लोज कर दे रहा हूँ। अब ये देखिए यहाँ पे फिर से वही चीज़ आया है, तो मैं यहाँ पे क्लिक करूंगा। ये देख पा रहे हैं to download your question paper assessment GD, यहाँ पे हम क्लिक करते हैं। अभी हाँ, ये देखिए ये सुब्रतो घोष जी का है और इनका देखिए, ये अब इनका भी चेक इसी तरह से करेंगे। इन्होंने एग्जाम दिया था तीन तीन दो हज़ार उन्नीस को, नौ से साढ़े दस का इनका टाइमिंग था। तो एक एक सही है, यहाँ पे देख पा रहे हैं, ये भी सही है, ये भी सही है और ये भी सही है, ये भी सही। तो इनका बहुत सारा सही हुआ है। और आपको जान के फिर से खुशी होगी कि ये हमारे स्टूडेंट हैं, 78 मार्क्स इन्होंने गेन किया है। और अगर इनका नॉर्मलाइजेशन होता है तो 85 इनका मार्क्स कहीं नहीं जा रहा है, पसंदीदा जॉब जो है इनको मिलेगा। तो आप इसे हमारी मेहनत कर लें चाहे इन स्टूडेंट की मेहनत कर लें, एक ही बात है, ठीक है। तो यहाँ पर आई होप आपको ये क्लियर हो गया होगा कि कैसे चेक किया जाए। अगर अभी भी आपको समस्या आ रही है कि चेक कैसे करना है तो आप बताएं, अपना रोल नंबर और अपना डेट ऑफ बर्थ हमारे साथ शेयर कर सकते हैं। आप हमारे फेसबुक पेज पे भी जुड़ सकते हैं, the next level A-Z, वहाँ पे आप हमें मैसेज कर सकते हैं। The next level A-Z के नाम से हमारा फेसबुक पेज है, वहाँ पे आप हमसे जुड़ सकते हैं या फिर हमें यहाँ पे भी मैसेज कर सकते हैं। तो आई होप आपको क्लियर हुआ होगा और आप अच्छा मार्क्स ला रहे हैं और कितना मार्क्स आपका आ रहा है ये कमेंट करके आप मुझे ज़रूर बताएं। अपने मार्क्स शेयर करें और कल या फिर परसों मैं आपके लिए एक्सपेक्टेड कट ऑफ ले आऊँगा कि अगर आपके आप दौड़ में सेलेक्ट हो पाओगे कि नहीं, उसके लिए एक एक्सपेक्टेड कट ऑफ का वीडियो आएगा, उसे देखना बिल्कुल ना भूलें। चैनल को सब्सक्राइब कर लें, इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों में शेयर कर दें। तो आपसे लेता हूँ विदा। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।